नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने Hungry Spirits चैनल में। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको SAVDHAN INDIA का कल का एपिसोड, उसी पे चर्चा करेंगे। मगर एक चीज मुझे समझ में आ गई है कि ये जो नया दौर शुरू हुआ है SAVDHAN INDIA का, इसकी जो टीम है इनको क्राइम में एक दो मर्डर से मजा नहीं आता है। जब तक तीन चार पांच छह मर्डर ना हो कहानी में, कहानी का स्वाद ही नहीं बनता है। तो ऐसा कुछ इस कहानी में भी था, काफी सारे मर्डर थे और कैसी चली कहानी, कहां पहुंची, इसी पे चर्चा करते हैं। पहले आप कीजिए हमारा चैनल Subscribe जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, साथ में दोस्तों बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
तो दोस्तों, कल की कहानी है एक दबंग लड़की की जो अपने पिताजी की हस्ती, बहुत बड़ी हस्ती की वजह से अपने आप को भी बहुत बड़ा समझती है और किसी के भी सामने पिस्तौल तान लेती है और अपने पिताजी की यानी कि अपने फादर की हूल दे के हर काम करवाने की हिम्मत रखती है। और ये लड़की कुछ इस तरह से है दोस्तों, फैमिली बैकग्राउंड की अगर बात करें तो उसके फादर ने एक शादी की, दोबारा शादी की जिससे ये लड़की पैदा हुई। इससे पहले की शादी में, फादर की शादी में एक लड़का भी है जो इस लड़की का सौतेला भाई है। एक चाचा का लड़का भी दिखाई देता है इस कहानी के अंदर, जो भी एक पात्र प्ले कर रहा है, निभा रहा है इस कहानी में। वो बाद में बताऊंगी कि वो कैसा निकलता है, क्या करता है। वैसे तो आप लोगों ने देखा ही होगा, मगर मेरे नजरिए से अगर देखेंगे तो आपको मजा आएगा। खैर, कहानी आगे बढ़ती है। लड़की को एक सिंपल से ढाबे वाले के लड़के से प्यार होता है और वो बोलती है कि मैं इसी से शादी करूंगी। अपना एक गंदा सा वीडियो उस लड़के के साथ शूट करती है और अपने पिताजी को बोलती है अगर नहीं की शादी तो मैं ये वीडियो वायरल कर दूंगी, फिर आप अपनी इज्जत को बचाते रहिए। लड़की का दबंग एटीट्यूड काफी हद तक अच्छा लगा मुझे, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके पिताजी और भाइयों ने उसको नीचा दिखाने की भी कोशिश की कि तू लड़की है, तेरा कोई हिस्सा नहीं है जायदाद में और तुझे यहाँ से हम सिर्फ शादी कर देंगे और ऐसे अच्छे से बना देंगे, बिजनेस सेट कर देंगे तो तेरा हिस्सा खत्म। यहाँ पे लड़की अपने हिस्से की भी डिमांड करती है जो कि बहुत ही जायज डिमांड होती है। खैर, कहानी कुछ इस तरह से बढ़ते बढ़ते जाती है। यहाँ तक मुझे लड़की का एटीट्यूड दबंग तो था ही, वो कुछ जैसे फैमिली बैकग्राउंड होती है, फादर और जो एम्फेसिस होता है फादर का या घर का जो माहौल होता है, उसकी वजह से लड़की ऐसी दबंग बनी हुई थी जो किसी को भी कुछ भी बोल देती थी। खैर, ये मुझे समझ में आता है, ये भी समझ में आता है कि लड़की ने अपने दबंग जो एटीट्यूड था उसमें बहुत सारी गलतियां भी की और घर के अंदर भी वैसा अपने हक का माहौल बनाए रखा। बहुत ही अच्छा लगा मुझे कि इस तरह की लड़की जो है इस कहानी में। मगर बाद में कुछ ऐसा हुआ दोस्तों कि लड़की ने एकदम से अपना एटीट्यूड चेंज किया और लड़की को लालची दिखाई दिया, दिखाई, दिखाया गया एक्चुअली। तो लालची लड़की का एकदम करेक्टर उसका चेंज कर दिया। लालची जबकि वो शुरू से नहीं दिखाई दी, शुरू से वो एक ऐसी लड़की दबंग है जो किसी से प्यार करते हो, किसी भी हालत में अपने प्यार को पाना चाहते हो, कुछ इस तरह से दिखा, मगर एंड में वो जायदाद के लालच में इतना सब कुछ कर देती है। और उसका जो आ, क्या नाम है, सो कॉल्ड फादर जो है वो भी आ, एक अच्छे एक्टर है, उन्होंने अच्छे से निभाया भी है अपना करेक्टर, वो भी इसके आगे कुछ नहीं कर पाते। और एंड में होता ये है काफी सारे सस्पेंस के बाद कि कौन करेगा मर्डर, किसने ये किया। ashutosh rana भी बहुत जमाते हैं कहानी को कि आप देखते रह जाएंगे कि क्या इस कहानी में कौन रहा जो इस सब के पीछे था, जिसने ये सब काम किया। और सबको एक पूरा का पूरा सीन होता है <coughs> जिसमें कि ये दिखाया जाता है कि हर कोई प्लानिंग कर रहा है। जो उसका बड़ा बेटा अशोक है वो पिस्तौल लेके निकल रहा है, जो चाचे का लड़का है जो अभी तक बहुत ही बैड एक्टर था, उसने अभी तक सिर्फ ऐसी ऐसी कनिंग स्माइल दी या कॉमेडी स्माइल दी, कुछ समझ में ही नहीं आया कि वो बंदा कर क्या रहा है, क्या एक्सप्रेशन दे रहा है। वो बंदा एंड में एक पंचिंग बैग पे अपना सारा गुस्सा निकाल रहा है अचानक से ही कि मुझे ऐसा नौकर बना के रख दिया, मेरा तो बराबर का हिस्सा था, मैं अब इनको दिखाऊंगा। इधर फादर भी बोलता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये सब चीजें चलती है और इसके साथ ही रात को सबका मर्डर हो जाता है। अब मर्डर हो जाता है और बाद में पुलिस वुलिस आती है और बाद में पता चलता है कि पता नहीं कौन मर्डर कर गया, और शक होता है लड़की के हस्बैंड के ऊपर जिसकी शादी इसके साथ हुई थी, क्योंकि वो अकेला ही बचता है पूरे के पूरे इस सीन में। और ये लड़के के ऊपर शक होता है। लड़के को जब घर पे लाया जाता है, यानी कि घर के अंदर वो सब देखने के बाद पुलिस स्टेशन ले जाया जाता है, तो पता चलता है कि लड़के ने सिर्फ लड़की का मर्डर किया क्योंकि लड़की ने उसके फादर को मार दिया था, क्योंकि लड़के के फादर ने मना कर दिया था शादी को लेके। तो ये कुछ ट्विस्ट सा सामने आया, जबकि पहले हमें लग रहा था कि शायद लड़की के भाई ने फादर को मारा है, मगर ये थोड़ा अलग से था कि लड़की ने उसके फादर का मर्डर किया है और बाद में जाके चिता पे रोने धोने का नाटक भी किया। और ये खुंदक लड़के ने लड़की पे उतारी, जबकि लड़की ने पूरी प्लानिंग के साथ सारे के सारे मर्डर किए, खुद जहर पिया ताकि मैं बेहोश हो जाऊं और बाद में लगे कि मुझे जहर दिया गया था, और फिर आ, मैंने सब वो सब मर्डर कर देती है और खुद बच भी जाऊंगी और फिर हम लोग सारी की सारी 200 एकड़ जमीन संभाल लेंगे, ऐसा कुछ प्लानिंग करती है। ये प्लानिंग उसकी तब फेल हो जाती जब लड़का वहां पे आता है जो उसका हस्बैंड है और उसको ही मार देता है। अब ये तो होगी जी कहानी, और इस कहानी में जो आ, सबसे वीक करेक्टर था वो था एक तो लड़की का हस्बैंड जो बना हुआ था वो, दूसरा वो था जो उसका चाचे का जो बेटा था वो बना हुआ था, वो बहुत ही वीक करेक्टर था। और मुझे एक चीज समझ में नहीं आई कि एक उन्होंने सीन दिखाया कि एक लड़की, एक औरत है, ये लड़की है जो उन्होंने सीन में दिखाया कि वो बहुत ज्यादा जहर पी रही है, बहुत इधर उधर जहर उछल, उछल रहा है, मुंह से झाग निकल रही है, वो सब चीजें हो रही, जिससे ये सब साबित हो रहा था, दिख रहा था कि ये पक्का पक्का मर चुकी है। मगर दोस्तों जब पुलिस स्टेशन में कहानी रिवील होती है तो पता चलता है उसने तो थोड़ा सा ही जहर पिया था। तो वो थोड़ा सा जहर इतना एस्टेब्लिश करवाया गया, इतनी ज्यादा बड़ी बॉटल में दिखाया गया कि मुझे तो समझ में नहीं आया कि ये दिखाना क्या चाहते हैं, सस्पेंस क्रिएट करने के लिए ये क्या चीज दिखा रहे हैं। तो खैर ये थी कहानी और ashutosh rana ने काफी कुछ अच्छी अच्छी बातें बोली, बड़े बड़े दोहे, बड़े बड़े शेर और शायरी की, जो कहानी को शायद उन्होंने सोचा कि कहानी को बूस्ट अप करेगा, मगर मुझे नहीं लगता कि बूस्ट अप किया। और ये जो मल्टी मर्डर की जो स्टोरीज आजकल चल रही हैं सावधान इंडिया पे, ये बहुत ही डेंजरस है, कहानी को रियलिटी से बहुत ही दूर लेके जाती है। अगर हुआ भी है तो उसको ड्रामाटाइज इस हिसाब से किया गया है कि कहीं ना कहीं ये चीज जो है रियलिटी को छू नहीं पाती है। तो मुझे वैसे तो कहानी शुरू से काफी अच्छी बिल्डअप हो रही थी, काफी अच्छी चल रही थी, मगर एंड में जाके जैसे उन्होंने एकदम से कहानी को खत्म करना शुरू कर दिया, वहां से पता चला कि ये पूरा का पूरा जो पीछे जो दिखाया गया वो पूरा का पूरा बनाया हुआ ड्रामा था। शुरुआत से ही जब ये चीजें शुरू हुई थी, लड़की का दबंग शुरू हुआ था, तब से ही अगर ये चीजें स्टैब्लिश होती कि सबको एक लालच है, लड़की लालची है खास करके अपनी जायदाद अपने पैसे को लेके, तो कहानी में थोड़ा इम्पैक्ट भी बनता। एकदम से उसका लालच दिखाई दिया, एकदम से सब कुछ दिखाई दिया, तो वो ए लास्ट के दो तीन सीन में ही जो पता चला कि ये एक्चुअली रियल स्टोरी के आसपास होगी। शुरू में तो लगा जैसे कोई बहुत ही थ्रिलर सी स्टोरी, बहुत ही ऐसा फैमिली का कोई ऐसा कांड देखने जा रहे हैं हम लोग कि जो आगे जाके बहुत बड़ा बम फोड़ेगा। वो छह सात मर्डर के बाद कुछ भी नहीं हुआ। इतनी इनसेंसिटिव लड़की दिखाई दी कि उसने भतीजी को भी या भतीजे को भी मार दिया रॉड से, तो इतनी तो वो नहीं थी। खैर <clears throat> होगी तो I don't know क्या ये दिखाना चाहते हैं। तो ये था जी कल के सावधान इंडिया का खुलासा। और अब बारी है ग्रेडिंग की। ग्रेडिंग में कास्टिंग को इस बार बहुत ही कम नंबर मिलेंगे क्योंकि कास्टिंग काफी वीक थी, तो ग्रेडिंग में कास्टिंग को मिलते हैं चार नंबर। स्क्रीन प्ले डायलॉग को अच्छे नंबर मिलेंगे क्योंकि उन्होंने काफी अच्छा कहानी को बिल्डअप किया, तो उनको मिलते हैं सात नंबर। स्टोरी को भी सात नंबर मिलेंगे क्योंकि स्टोरी भी अच्छी एंड तक खींच के लेके गए। बात करते हैं डायरेक्शन और एडिटर की, तो डायरेक्टर और एडिटर को मिलते हैं आठ नंबर क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे शॉट्स भी दिखाए और एडिटर ने बहुत अच्छे से उसको बनाया, यानी कि बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ उसको बहुत अच्छा बनाया। और क्रिएटिव टीम को मिलते हैं पांच नंबर। तो ये था दोस्तों सावधान इंडिया की कल की कहानी के ऊपर मेरा रिव्यू। आपको कैसा लगा आप बताइए और लिखिए कि आप इसके बारे में और क्या बताना चाहते हैं, क्या चाहते हैं कि ऐसी मल्टी मर्डर स्टोरीज जो है होनी चाहिए या फिर कुछ और डिफरेंट भी दिखाना चाहिए सावधान इंडिया में, क्योंकि बहुत कुछ है जो दुनिया में हो रहा है, जो इंडिया में हो रहा है, जो हर स्टेट में हो रहा है, तो थोड़ी और अपनी रिसर्च को बढ़ाना चाहिए। Keep watching Hungry Spirits channel. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.